क्या आप azor company में काम करना चाहते हैं या फिर काम करने वाले क्या आपको azor company की पूरी जान करी चाहिए कि azor company में क्या काम होता है और कैसे काम करना पड़ता है या फिर आपको azor company से call आया था जिसमें आपको training के बारे में आपको work के बारे में बताया गया तो इस video में आपको आपको बिल्कुल स्टीक एकुरेट आपको जानकरे मिलेगी कि एज़ोर कंपनी का काम क्या है कैसे आपको काम करना पड़ेगा एंड आपको कितनी अर्निंग मिलेगी तो वीडियो को पूरा देखें दोस्तों मेरे नाम संधीप एंड स्वागत आपका अपने चैनल पे अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें साधी प्रेस बेल को हीट करें ताकि इंपोर्टे इंफ्रमेशन आपको टाइम टो टाइम मिलती रहे साथ ही चैनल से आपको बिजनेस के लिए, मुल्टिलेबर मार्केटिंग के लिए एड परसन ग्रोथ के लिए काफी ज्यादा हैप मिलेगी अगर आप चैनल की प्लेलिस में जाएंगे तो आपको साथ से ज्यादा वीडियो मिलेगी जो आपके बिजनेस को डाइब करने के करेंगी तो दोस्तो चलिए श्याद करते हैं आज किस वीडियो की दोस्तो अगर आप एजोर कंपनी में काम करना चाहते हैं तो यह बाते जानना आपके लिए बहुत जूरी नहीं तो आप प्रोडम में पड़ सकते हो तो यह सबसे इसमें पहला पोइंट आता है फुल अगर आप पूरी information लेते हैं तो आपको काम करने में ज्यादा असानी रहेगी उससे पहले कि अगर आपको कोई इसके बारे में बता रहा है तो उस person से आप पूरी detail ले सकते हैं कि क्या काम करना है कैसे काम करना है अगर मैं आपको azord के बारे में बताओं तो azord एक direct sale based company है इ जब भी आप azord company में काम करने जाते हैं तो आपसे training fee ले जाती है तो azord company की announcement हुई है कि azord company भी training fee नहीं लेती है जो भी आपके fees ली जाती है वो आपके accommodation fee ली होती है वो आपके खाने और रहने का खर्चा होता है तो जिससे भी आप बात कर रहो जिसके थूप भी आप company में ने ong मीन नहींट में किरके दम county क्रेंट यस से आपका पैसे की बजजट भी हो सकती है एंड second thing कभी या पी आप इस्थी कंपी Ky boa करने जारे हो तो कभी यह प्रेंटी आप जादा सस्थंधान करें किरका पासे इंप मां आपका सकती है तो दोस्तो आपको azure company में अपने डोकमेंट समित करने के जूरत नहीं है क्योंकि azure business है and business के लिए आपको सिर्फ अपना धार card and आपका pen card and आपका account number चाहिए जिसमें आपका money transfer होगा तो यह जो इसके basic documents लगेंगे और धार card, pen card and आपका account number ही लगेगा so दोस्तो इसका चोधा point है वह है shopping काफी important point है तो जब भी आप azure company में काम करने जाते हो वहाँ पर training attend करते हो and after that अगर आपको वहाँ से shopping करते हो तो आपको कभी भी अपना ATM किसी को नहीं देना है या फिर आपको अपना pin किसकात share नहीं करना है and सहाथी में अगर आप नहीं से कोई product ले रहे हो तो वह shopping आप खूद करने किसी से ना करवाए तो आपके लिए जादा सही रहेगा तो आप अपनी मर्जी से मापे shopping कर सकते हो है and यही rule and regulation में आता है कि आप अपनी shopping कुद करें आप अपनी हिसाब से अपनी मर्जी से माँ से product लें ताकि आप बाद में इस चीज को लेके कभी भी inactive feel ना करें तो दोस्तों इसका जो तीसरा point है वो है network marketing, direct sale and multi-level marketing तो Azure इसी base पे काम करती है and आपको भी इसी base पे काम करना पड़ेगा तो आप इस company को join करने से पहले inks के बारे बढ़ दें कि direct sale क्या होती है, multi-level marketing क्या होती है and network marketing क्या होती है तो आपको Azure company में काम करने में और असान ही रहेगी and आप Azure company से ज़्यादा profit आग कर सकती हो तो सबसे पहले में के बारे में आपको थोड़ दोर बदाना जाता हूं कि direct sale कि अगर कोई भी company online based काम करती है तो वो company अपने product को directly customer तक पहुंचाती है, इससे customer को भी benefit रहता है and इससे distributor को भी benefit रहता है Azure multi-level marketing भी काम करती है, network marketing भी काम करती है, तो इसमें आपको as a teamwork काम करना पड़ेगा तो इसमें teamwork काम करने से आपको भी खुद के काम से भी profit होगा and आपके team से भी जो काम करी उससे भी आपको profit मिलने वाला है दोस्तों, इसका second point है वो है training center, तो Azure training center है वो all over India में है, वो आपको ही हार state में मिल जाएंगे तो अगर आप Azure में काम करना चाहते हैं, तो आप Azure किसी भी ब्रांच में काम कर सकते हैं, तो आपको इससे practically उनसे connect करना पड़ेगा अगर आप Azure में काम करना चाहते हैं, आप अड्रेस अपना निजे डाल सकते हैं, अपना पूछ सकते हैं कि इस city में Azure कोई branch है या नहीं, तो उसके regarding, आपको comment में आपको information मिल जाएगी कहा, उस जगह उसकी branch है या नहीं, तो आपको Azure कोशन के बारे में बागी कोशन भी आप आप comment में पूछ सकते हो, ताकि आपको उसकी information मिल जाए, साथ ही में दोस्तों, आप अपने comment में पूछ सकते हैं, आपने doubts, आपने question पूछ सकते हैं, कि मुझे इसके बारे में ये दिक्कत आ रही है, मुझे इसकी बात में ये बात समझ नहीं आ रही है, तो वह बात में तो Azor की आप तीन दिन की टेलिंग लें, उसमें आपको बिल्कुल stick and ad credit जानकर दी जागी, कि आपको काम कैसे करना पड़ेगा, और आपको कितनी earning हो सकती है, और साथ ही में आपको बताना चाहता हूं, कि Azor के बारे में बहुत सारे लोग हैं, जो गल्त information देते हैं, यूट आपको काम करने हैं, तो दोस्तो अकर आप इस कंपनी में आपको काम करने हैं, तो आप self decision लें, आप यूटूब पर जाते हो, गूगल पर जाते हो, तो ऐसी बहुत सारे चैनल हैं, जिन में इसके बारे में गल्त information दी गई है, तो वोग लोगों का इस कंपनी में गल्त experience रह तो वोग इस कंपनी को ब्लेमिंग कर रहे हैं, तो दोस्तों, कंपनी साथ साल से काम कर रही है, बहुत ही वडे लेवल पर काम कर रही है, तो आप आप Azor की और जानकारनी के लिए आप चैनल की playlist में जाए हैं, और YouTube पर Google पर सफच कर सकते हैं, आपको और information मिल जाईगी, आपको एजोर के बारे में information मिली होगी, अगर आपको एजोर के बारे में more information चाहिए, तो आप चैनल की playlist में जाएं, आपको वा में पूरी जानकारी मिलीगी, कि क्या काम हुगा, कैसे काम करना पड़ेगा, और वो कितनी earning आएगी, साथ ही आप अपने doubts, अपने comment मिली सकते हैं साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेर करें, और चैनल को subscribe करें, have a good day.